दोस्तो आज हम इस वीडियो में ब्रह्मान के सबसे बड़े तारे यानी वीवाई कैनिस मेजूरिस यूवाई स्कुटी स्रीफंसन 280 से हमारे सूरिय की तुलना करने वाले हैं साती में हम और भी जानकारी इस तारे के विशे में जानने वाले हैं तो वीडियो को पूरा देखिए सबसे पहले हम वीवाई कैनिस मेजूरिस की तुलना करते हैं हमारे सूरिय से तो सूरिय का व्यास लगबग 13,92,700 किलोमेटर है वही वीवाई कैनिस मेजूरिस तारे का व्यास एक अरब 97,58,000,000 किलोमेटर है यानि व्यास के मामले में VY Canis Majoris Tara सूरिय से 1418 गुना अधिक बड़ा है और पृत्वी से 1,155,61 गुना अधिक बड़ा है VY Canis Majoris Tara वजन के मामले में सूरिय से 17 गुना अधिक दरव्यमान वाला तारा है पर यह तारा उमर में सूरिय से छोटा है सुर्य की आयू 4.6 बिलियन साल है वही वी वाई केनिस मेजूरिस तारी की आयू 8.2 मिलियन साली है यह तारा सुर्य से 4.892 प्रकाशवर्ष दूर है वी वाई केनिस मेजूरिस तारे के तापमान की बात करू तो 3216 डिग्री से वही सूरिय का तापमान 5458 डिग्री से यानी हमारा सूरिय इस तारे से अधिक गरम है यह तारा सूरिय से 2,70,000 गुना अधिक चमकिला है सूरिय अपनी जगह 7,189 किलोमेटर प्रती गंटी के देदे से गुमता है वही वी वाई केनिस मेजूरिस तारा 10,80,000 किलोमेटर प्रती गंटी के रफ्तार से गुमता है यानी सूरिय सिल्लग बग 1,500 गुना अधिक देदे से गुमता है वी वाई केनिस मेजूरिस तारा इतना बड़ा है कि प्रकाश के गती से अगर हम इस तारे का चक्कर लगाए तो हमें करीबन 6 गंटे लग जाएगे वही अगर हम सूरिय का चकर लगाए तो हमें सिर्व 14.5 सेकेंडी लगेगे VY Candice Majoris तारे को सबसे पहले देखने का श्रेय जरोम लेलोंड को जाता है इन्होंने यह तारा 1801 में पहली बार देखा था इस तारे का नाम VY Candice Majoris यह नाम 1949 में रखा गया अभी हम UYS कुटी की तुलना सूर्य से करते हैं U.S. Kutti तारे के व्यास दो अरप 37,65,000,000,000 का है यानि व्यास के मामले में U.S. Kutti तारा सुरिय से 1706 गुना अधिक बढ़ा है और पृत्वी से 1,86,509 गुना अधिक बढ़ा है यूवाइस्कूटी तारा वजन के मामले में सुर्य से 30 गुना अधिक दरव्यवान वाला तारा है यूवाइस्कूटी तारे की आयू लगबक 13.6 मिलियन साले यानि यह भी तारा सुर्य से उमर में छोटा है इस तारे की सुर्य से दूरी 5,219 प्रकाशवर्श दूर है यह भी तारा सुर्य से कम घर में इस तारे का तापमान 3091 डिग्री सिल्शे से और यह तारा सुर्य से 3,440,000 गुना अधिक चमकिला है US कुटी अपनी जगह 4,64,400 किलोमेटर प्रती घंटी की तेजे से गुमता है यानि सुर्य से 64 गुना अधिक तेजे से गुमता है US कुटी तारा इतना बढ़ा है कि अगर किसी वस्तु को इस तारे का पूरा चक्कर लगाना है तो वह भी प्रकाश की गर्ती से तो उस वस्तु को 7 गंटे लग जाएगे पूरा एक चक्कर लगाने में US कुटी तारे को सबसे पहले देखने का श्रिय एक जर्मन एस्ट्रोनॉमर को जाता है जिनका नाम रिविल नहीं किया गया इस एस्ट्रोनॉमर ने 1806 में पहली बार US कुटी तारे को देखा था अभी हम स्टीफेंसन 280 तारे के बिशे में जानते हैं स्टीफेंसन 280 तारे का व्यास दो हरब 99 करोड 15 लाग किलोमेटर है यानि व्यास के मामले में यह तारह सुरिया से 2,147 गुना अधिक बड़ा है और पृत्वी से लगबग 2,34,774 गुना अधिक बड़ा है यह तारह स्टीफेंसन 280 तारे के वजन की बात करू तो यह तारह सुरिया से 47 गुना अधिक दरविवान वाला तारह है इस तारे की लगबग आयू 27.8 मिलियन साल कही जा रही है इस तारे की सुर्य से दूरी उननिस हजर पात्सो सत्तर प्रकाशवर्श दूर है यह भी तारा सुर्य से कम घरम है इस तारे का तापमान 2926 डिग्री सेल्सिय से यह तारा सुर्य से 4,4,000 गुना अधिक चमकिला है स्टीफंसन 280 अपनी जग़ 2,27,800 किलोमेटर प्रती गंटी की तेजी से घुमता है यानि हमारे सुर्य से 31 गुना अधिक तेजी से घुमता है स्टीफंसन 280 तारा इतना बड़ा है कि अगर कोई चीज प्रकाश की गती से इस तारे का चक्कर लगाए तो उसे एक चक्कर लगाने में करीब 8,5 गंटे लग जाएगे स्टीफंसन 280 को सबसे पहले देखने का श्रिय चार स्टीफंसन को जाता है इन्होंने इस तारे को 1990 में पहली बार देखा ता I hope दोस्तू आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना हमारे और भी वीडियो देखने के लिए चानल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तू